नमस्ते बाईयों Android बड़ी में आप सभी का स्वागत है आज किस वीडियो में हम लोग करेंगे एक और नया TWS का अन्वाक्सिंग और इसका रिव्यू और आज किस वीडियो में हमारे पास आया है Troop का Buds F1 Ultra 1,000 रुपीज के प्राइस प्राइस के अंदर एक और TWS येरफोन है हाला कि इसका प्राइस है पिछले वाले से थोड़ा सजादा है यहां पर इसका नॉर्मल जो प्राइसिंग है 1,099 रुपीज है लेकिन आप लोग इसके फर्स सेल के दौरान इसको परचेस कर सकते है सिर्फ पर सिर्फ 9.99 रुपीज में इसका सेल अल्रेडी चालू हो चुका है तो आप लोग नीचे दिये गए लिंक से जाकर चेक आउट कर सकते है और अगर आप लोग ओफर मिलता है तो आप लोग डिफिनिटली परचेस कर सकते है चलिए जानते है इस ट्रूक बर्ड्स एफ वान अल्ट्रा के बारे में 1,000 रुपीज के प्राइस पॉइंट के अंदर बहुत ही एमेजिंग फीचर्स दिये गा है साथी में यहाँ पर एक वारेंटी कार्ड और यूजर मैनूल भी देखने को मिल जाता है जहाँ पर आप लोग कैसे इसको ऑपरेट कर सकते हैं उसका एक डीटियल गाइड मिल जाएगा सबसे पहले बात करें यहाँ पर बिल्ट क्वालिट के बारे में जिसके वज़ास से यह काफी कूल लगता है नॉर्मली अगर आप लोग देखेंगे तो यहाँ पर कोई भी light glow नहीं करता है लेकिन जब आप लोग इसको open या close करेंगे या फिर यह चार्ज होगा तब यहाँ पर आप लोग यह LED जो है ग्लो करता हुआ दिखेगा और यहाँ पर यह यह बर्ड्स है यह बर्ड्स भी काफी stylish है यहाँ पर पीछे में chrome metal finish जैसा back दिया गया है साथ ही में सामने का portion पूरा ही यहाँ पर matte finish के साथ आता है और design भी इसका angular है तो इसके वाज़ाद से काफी easily कान के अंदर fit हो जाते है और काफी lightweight होने के कारण यहाँ पर कानों में पहनने के बाद बहुत ज़्यादा heavy feel नहीं होता है कानों में लगाने के बाद कुछ इस तरह का लगता है जैसे का आप लोग देख सकते है टुक के इन F1 Ultra के अंदर एक खास बात यह है कि यहाँ पर आप लोगो चार माइक देखने को मुलेगा जिसके मतलब से आप लोग ENC को काफी अच्छे से यूज़ कर पाएंगे यहाँ पर जो ENC दिया गया है इसके मतलब से जब आप लोग कॉल पर बात कर रहे होंगे तो आपका कॉलिंग का दौरान opposite end पर आपका voice काफी क्लिरली सुनाई देगा साथी में यहाँ पर इनका battery backup भी काफी अच्छा है charging case और earbuds मिला के एक कंपणी का claim है around 60 hours का playback मिल जाता है लेकिन मेरे usage के दोरान around 55 to 56 hours का यहाँ पर battery backup मिल जाता है तो उसे आप से यहाँ पर battery backup काफी सही है यह मैं कहाना चाहूंगा साथी में यहाँ पर एक और चीज अच्छा दिया गया है यहाँ पर आप लोग को बहुती अल्ट्रा लो लेटेंसी देखने को मिलता है यानि कि अगर आप लोग गेमिंग बगेरा भी करते है तो उस case में भी आप लोग काफी ज्यादा help हो जाएगा सिर्फ 40 मिली सेकंड्स का यहाँ पर लेटेंसी देखने को मिलता है जिसके मतद से आप लोग गेमिंग बगेरा भी काफी अच्छे से कर सकते है इसके इंदर में आप लोग टच करके music को play, pause या फिर next song में भी जा सकते है फाइनली बात करें इसके audio quality के बारे में तो यहाँ पे 13 mm का driver size देखने को मिलता है जो की काफी बड़ी size है और इसके बजाए से इसका audio quality भी काफी अच्छा हो जाता है हाला कि जिस price point पे यह मिल रहा है उस price point में मुझे इससे ज़्यादा expectations नहीं था लेकिन मेरे expectations से भी ज़्यादा यहाँ बेटर perform किया है यहाँ पे trucks का birds f1 ultra base यहाँ पे ठीक टाक आप लोगो मिल जाएगा साथी में vocals और instrumentals का separation भी आप लोगो ठीक टाक सुनने को मिल जाएगा overall इस price point की इसाप से काफी बेटर audio quality आप लोग consider कर सकते हैं साथी में यहाँ पे तीन preset modes भी देखने को मिल जाते है audio का जिनको change करके आप अपने applications की इसाप से इसको use कर सकते हैं यहाँ पे एक mode मिलता है dynamic audio mode, एक mode मिलता है base boost mode तो base boost mode में आप लोग इसको use कर सकते हैं साथी में एक movie mode भी आता है जिसको use करके अगर आप लोग movies बगेर वाच कर रहे हैं तो वहाँ पे आपका काफी अच्छा audio output सुनने को मिलेगा तो वाई यह ओवरल यही था Trucks Bird F1 Ultra जो की काफी affordable price में काफी अच्छे year word है अगर आपका budget around 1000 to 1100 रूपीज है तो definitely आप लोग इसको consider कर सकते हैं लिंक आप लोग को description मिल जाएगा और वहाँ से जाका आप लोग purchase कर सकते हैं आई यह वीडियो अगर पसंदा है तो लाइक कर आप लोग से अगले वीडियो में तब ते के लिए goodbye और आपका दिन सुभ हो